अगर बेसन अपने फेस पे स्किन पर आप यूज़ करते हो ना, तो एक बार इस तरीके से बेसन अप्लाई करके देखना अपने चेहरे पर, बहुत ही अमेजिंग वाला, बहुत ही औसम रिजल्ट मिलने वाला है। ये देख सकते हो मेरा लाइव रिजल्ट मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी अभी। तो आ, सबसे पहले एक बर्तन ले लेना है, आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हो, कांच का हो, स्टील का हो या प्लास्टिक का हो, कोई सा भी आ, बर्तन आप यहाँ पे ले सकते हो। इसके बाद इसमें सबसे पहली चीज़ हमें डालना है वो है बेसन। तो बेसन हमें घर का ही डालना है और घर में तो होता ही है बेसन हमारे। तो हमने यहाँ पे दो चम्मच के करीब बेसन ऐड किया है। आप अगर गर्दन पर लगा रहे हो, हाथ पैर में लगा रहे हो तो अपने हिसाब से आप क्वांटिटी को ऐड कर सकते हो। अगर सिर्फ स्किन पे ही लगाना हो तो आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हो, या आप स्टोर करके भी रख सकते हो इस रेमेडी को। एक बार बना के आप एक हफ्ते तक यूज कर सकते हो उसको। तो फिर हमने दो चम्मच यहाँ पे बेसन लिया है। बेसन हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से निखारता है, स्किन पर ग्लो लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, स्किन को टाइट करने में हेल्प करता है और स्किन पे जो झाइयाँ वगैरह हो जाती है ना उसको ये अच्छे से रिमूव करता है, स्किन को गोरा करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इतने सारे फ़ायदे हैं बेसन के। तो बेसन हमने यहाँ पे ले लिया है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे हम डालेंगे वो है कस्तूरी हल्दी। तो आपके पास अगर कस्तूरी हल्दी हो तो आप बिल्कुल कस्तूरी हल्दी ही डालना। मैं यहाँ पे मेरे पास कस्तूरी हल्दी मेरा ख़त्म हो गया है तो मैंने यहाँ पे किचन की हल्दी यूज़ किया है। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम किचन की हल्दी यूज़ किया है और इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। हल्दी भी हमारे स्किन को कलर निखारने में बहुत ही ज़्यादा कलर निखारता है और अच्छे से बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है स्किन के लिए। एक्स स्किन की जो बैक्टीरिया वगैरह है ना उसको भी ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये हल्दी। तो हल्दी भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब यहाँ पे तीसरी चीज़ मैंने डाला है, ये है एलोवेरा जेल। तो मैंने ये मार्केट वाला एलोवेरा जेल लिया है। अगर आपके पास प्लांट का हो एलोवेरा जेल तो डाल सकते हो, नहीं तो आप मार्केट वाला यूज कर सकते हो। मार्केट वाला बहुत अच्छे से यहाँ पे वर्क करता है। एलोवेरा जेल हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा निखारता है, स्किन पर ग्लो लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और यहाँ पे हमने डाला है ये है दही। तो दही आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। आपकी स्किन पर अगर दही सूट नहीं होता है तो आप इस इसको चेंज करके इसमें दूध का भी ऐड कर सकते हो। दूध से भी ये रेमेडी बना सकते हो। अगर आप दूध भी अपने स्किन पर नहीं लगाते हो तो आप यहाँ पे रोज़ वाटर का यूज कर सकते हो। तो सारी चीज़ को क्या करना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप अपने हिसाब से इसमें क्वांटिटी को ऐड कर सकते हो, कम ज़्यादा कुछ भी जो आपके स्किन पर सूट होता है वो डाल सकते हो, नहीं होता तो वो स्किप कर सकते हो। तो दही भी हमारे स्किन पर बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, हमारे स्किन को निखारता है, स्किन पर ग्लो लाता है। तो दही हमने यहाँ पे एक चम्मच के करीब ऐड किया था। और सारी चीज़ को क्या करना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स तब तक करते रहना, दो चार मिनट के लिए आप इसको अच्छे से मिक्स करते रहोगे, क्योंकि कोई भी रेमेडी बनाने से पहले ना उसको मिक्स करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो आप अच्छे से कोई भी रेमेडी को यूज़ करते हो अपनी स्किन पर तो अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लिया था और रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था दो मिनट के लिए। इसके बाद मैं रेमेडी को पलट के फिर से मिक्स किया था और इसके बाद अपने स्किन पर यूज़ करूँगी। यूज़ करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। जैसे अपने फेस को अच्छी तरह से यूज़ करने से पहले कोई भी रेमेडी अपने स्किन पर यूज़ करते हो, उसके पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेना है और इसके बाद कोई भी रेमेडी को आपको यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे जब लगा रही थी ना तो, तो हल्का सा थोड़ा सा टाइट हो गया था मुझे और थोड़ा पानी डालना चाहिए था या फिर कुछ रोज़ वाटर वगैरह डाल लेना चाहिए था, मैंने नहीं डाला था। और मैंने जब यूज़ करा था ना इसके बाद हल मतलब सूख जाने के बाद लगाने के बाद थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए छोड़ दिया था। इसके बाद हल्के हल्के हाथों से रोज़ वाटर स्प्रे करने के बाद हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए मैंने इसको निकाला था। और इसके बाद आपको अच्छे से मसाज कर लेना है। देख सकते हो किस तरह से मैं मसाज कर रही हूँ, आपको भी इसी तरह से मसाज कर लेना है पूरे फेस पे। मैंने यहाँ पे फेस पे ही लगाया है, आप गर्दन पे, हाथ पैर पे कहीं भी लगा सकते हो इस रेमेडी को। बहुत ही अच्छी रेमेडी है और ये तुरंत में असर करता है, तुरंत में आपके स्किन को ग्लो बना देता है। तो एक बार इस तरीके से ये सब चीज़ें डाल के ना इस रेमेडी को एक बार ज़रूर यूज़ करना। बहुत ही अच्छी रेमेडी है, बहुत अच्छे से वर्क करती है। रिजल्ट आपके सामने है, अब मैं यूज़ करके दिखा रही हूँ। मैंने इसलिए आपके सामने, कैमरे के सामने मैंने ये रेमेडी को निकाला था और रिज़ल्ट देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा आया है रिज़ल्ट। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है मेरी स्किन और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है रेमेडी। एक बार ज़रूर लगा के देखिएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।